Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं winter special mutton bone soup की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देख सकते हैं आप कितना मज़ेदार बना है और बहुत ही कम मसालों के साथ में बनकर तैयार हुआ है। ये आप Patients को दे सकते हैं, Kids को दे सकते हैं, New Moms के लिए भी दे सकते हैं और ठंडी की रातों के लिए बहुत ही गर्मा गर्म डिनर के लिए आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए हमने कुकर में टू टेबल स्पून ऑयल गरम कर लिया है और इसमें एक Onion को हमने हल्का सा फ्राई करना है। और Onion जो है बिल्कुल छोटे साइज़ की ले, इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं करना है वरना सूप का कलर डार्क आएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे मटन बोन 500 ग्राम, थोड़े से गोश्त के साथ में है। गोश्त थोड़ा रहेगा तो चलेगा, लेकिन हड्डियाँ ज़्यादा लें। जो बकरे के गोश्त की हड्डियाँ होती हैं वो बहुत ही हेल्दी होती है, तो जिनकी हड्डियाँ कमज़ोर है या फिर बूढ़े लोगों के लिए या Patients के लिए या बच्चों के लिए या New Moms के लिए ये बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। और जैसे मैंने कहा विंटर की ठंडी रातों के लिए बहुत ही अच्छा आइडियल डिनर है, हल्का फुल्का। तो अब हमने मीडियम फ्लेम पर ये हड्डियों को भूनना है अच्छे से, क्योंकि इस तरह से आप जब भूनते हैं तो जो मटन की बोन्स होगी वो बहुत ही मज़ेदार बनेगी। देखिए हल्का मैंने इसको भून लिया है, अब इसका कलर जो है वो चेंज हो रहा है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मसालों में मैंने लिया है वन टीस्पून जिंजर और गार्लिक को क्रश करके, यानी कि अदरक और लहसुन को बस कूट लेना है मोटा मोटा। एक इंच की Cinnamon sticks है, तीन इलायची डालेंगे, हरी इलायची, तीन लौंग और ये काली मिर्ची। काली मिर्ची भी बिल्कुल मोटी मोटी पिसी हुई डालनी है, यानी कि एक काली मिर्ची में से पाँच छः टुकड़े हो जाएं, बस इतना ही आपने क्रश करके ऐड करना है। अब हल्की आंच पे इसको हमने भून लेना है। अब देखिए गोश्त का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो टेस्ट के हिसाब से आप अपने इसमें नमक ऐड कर दें और हल्दी पाउडर, हल्दी जो है वो एनफील्ड एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी सेप्टिक होती है, हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी होती है, तो ज़रूर ऐड करें। अब हम हल्दी को भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए गोश्त जो है ऊपर की जो इसकी लेयर है वो बहुत ही अच्छा क्रस्ट आ जाएगा और अंदर बहुत ही जूसी बनेगा। इस तरह से आप जब भून कर बनाएंगे। अब हम इसमें कटा हुआ कोथमीर यानी कि Coriander leaves ऐड करेंगे और याद रखिए काली वाली डालना है आपने, इससे सूप बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा। यानी जो को कोथमीर की कालियाँ होती हैं उसके साथ में आपने काट के डालना। अब हम इसमें तीन ग्लास पानी डालेंगे और प्रेशर कुक कर लेंगे। तो छः से सात वीज़ी ले लें, क्योंकि मटन जो है बहुत ही अच्छा गलना चाहिए सूप में। मैं आपको बाद में बताऊंगी ये कितना अच्छा गला हुआ है। तो देखिए अब हम हाई फ्लेम पर से फिर से इसको एक बॉयल ला लेंगे, क्योंकि हमने प्रेशर रिलीज़ होने तक इसको छोड़ दिया था कुकर को, ताकि ये अच्छे से गल जाए। तो अब हाई फ्लेम पर पकाते हुए हमने इसमें थोड़ा सा कोथमीर और डाल देना है। देखिए कितना मज़ेदार ये सूप बना है और इसकी कंसिस्टेंसी भी बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुटा हुआ black pepper powder one teaspoon. अब ये सूप बिल्कुल बनकर तैयार है। स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो आप इसको ब्रेड के साथ में सर्व कर सकते हैं या फिर ऐसे ही सर्व कर सकते हैं।
तो देखिए गर्मा गर्म mutton soup बनकर तैयार है। तो जैसे मैंने कहा, जिन लोगों की हड्डियाँ कमज़ोर हैं वो ये सूप ज़रूर लें, इससे बहुत ही फ़ायदा होगा इंशाल्लाह उनको। तो इसको हम हल्का सा black pepper powder और थोड़े से नींबू के साथ में सर्व करेंगे ताकि टेस्ट और भी अच्छा आए। तो मैंने चिकन सूप की रेसिपी शेयर की थी, आप लोगों को बहुत पसंद आई। उम्मीद करती हूँ कि ये रेसिपी भी आप लोगों को बहुत पसंद आए। देखिए मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ ये सूप कितना मज़ेदार बना है और हमने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डाला है। ये जो मटन की जो बोन मैरो होता है उसकी वजह से इस पर ये ऑयल दिख रहा है। यहाँ देखिए मैं आपको बता रही हूँ कितना सॉफ्ट हो गया है इसका मटन का गोश्त। तो इस विंटर के सीज़न में अपनी फैमिली के लिए हल्के फुल्के डिनर की इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको सूप की रेसिपी पसंद है और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.